अभनपुर विकासखंड के ग्राम नवागांव के गोठान को मॉडल गोठान बनाया जा रहा है। क्षेत्रीय विधायक धनेंद्र साहू के मार्गदर्शन में गांव के सरपंच भगत साहू ने प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल सरकार के सुराज योजना के अंतर्गत जय धरती मां महिला स्व सहायता समूह के सहयोग से तीन एकड़ भूमि को उपजाऊ बनाते हुए सब्जी बरबट्टी, करेला, भिंडी, तरोई लगाया है। सिंचाई के लिए सोलर पंप की व्यवस्था भी की है। इस मॉडल गोठान में छायादार व फलदार पेड़ जैसे नीम, पीपल, जाम, कटहल, बादाम, आम, कदम जैसे अनेक औषधि गुण वाले पौधे भी लगाए गए हैं। गोठान में पशुधन के चारे के लिए नेपियर घास व मक्के के अलावा पैरावट का पर्याप्त स्टॉक भी रखा गया है। सरपंच साहू ने बताया कि यह सब काम ग्रामवासियों व पंचायत प्रतिनिधियों के सहयोग से सफल हो रहा है। साहू ने बताया कि इस मॉडल गोठान का निरीक्षण करने कांग्रेस नेता पी एल पुनिया, पीसीसी अध्यक्ष मोहन मरकाम, कैबिनेट मंत्री कवासी लखमा, कलेक्टर रायपुर सहित जनप्रतिनिधि भी आ चुके हैं। जय धरती मां महिला स्व सहायता समूह की अध्यक्ष दुर्गा चक्रधारी, उपाध्यक्ष भारती साहू, सचिव लक्ष्मी ध्रुव, जानकी साहू, सुनीता पटेल, प्रेमिन साहू के द्वारा सब्जियों की खेती की जा रही है। उनकी ही मेहनत का फल है कि सब्जियों की फसल इन दिनों गोठान में लहलहा रही है। इसके साथ ही गोठान के लिए डेढ़ सौ ट्रॉली पैरा गौधन के लिए सुरक्षित रखा गया है। गोठान में कृष्ण चक्रधारी, नारायण साहू, पीलूराम साहू, जगदीश पटेल, सेवक साहू, हीरालाल साहू आदि किसान भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं। सभी मिलकर नवागांव के इस गोठान को प्रदेश के लिए मॉडल गोठान के रूप में विकसित कर रहे हैं। क्षेत्रीय विधायक धनेंद्र साहू अपने साथियों के साथ नवागांव में बने इस आदर्श गोठान का निरीक्षण करने पहुंचे। इस आदर्श गोठान को देखकर वे काफी प्रसन्नचित्त नजर आए। उन्होंने सरपंच भागवत साहू एवं महिला स्व सहायता समूह को हर संभव सहायता करने की बात भी कही। इस अवसर पर जनपद सदस्य कमला बलदेव, उप सरपंच छबीली खगेश साहू, वीर सिंह, पंच सेवक राम, ऋषभ, हर्ष, संजय धनाराम, पंच रोहित, पवन सेन, पंच संतोष, पंच शिवनारायण सहित ग्रामवासी उपस्थित रहे। DNX TV के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।
सरपंच जी बताएंगे गौठान के बारे में क्या कैसे बताएंगे? जी।
शासन के जो महत्वपूर्ण योजना के अंतर्गत सुराजी योजना का जो कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा, तो माननीय भूपेश बघेल जी और हमारे क्षेत्रीय लोकप्रिय और हमारे मार्गदर्शक विधायक के दिशा निर्देश में हमने इस दिशा में काम करना प्रारंभ किए हैं। तो आज स्थिति ऐसे है कि सुराजी योजना के अंतर्गत नरवा गरवा घुरवा बाड़ी के तहत हमने पूरा हमारे गांव के जितने भी पशुधन है उसके लिए व्यवस्था, चारा का व्यवस्था करते हुए अच्छा एक गौठान निर्माण का काम प्रारंभ किए थे, जो आज हमको मूर्त रूप में दिख रहा है। और महिला स्व सहायता समूह के द्वारा जो सब्जी का बाड़ी लगाया गया है उसका भी अब पूरा फलीभूत परिणाम आना प्रारंभ हो गया है। तो हमने सारी व्यवस्था करने के बाद और जो दिशा हमसे हमको जो दिया गया था माननीय विधायक जी के द्वारा, तो हमने विधायक जी को विशेष रूप से यहाँ आमंत्रित किए थे और उन्होंने आकर पूरे जितने भी गौठान में यहाँ पैरा रखा है उसको शेड बनाया है जानवर के लिए उसको, और हम हरा चारा जो जानवरों के लिए यहाँ उत्पादन करवा रहे हैं वो, और जो बाड़ी में सब्जी लगा है वो, और जो तालाब है उसका सब चीज़ का निरीक्षण हमारे विधायक महोदय जी करके यहाँ से गए हैं और सभी कामों का भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए उन्होंने आने वाले समय के लिए अच्छे वृक्षारोपण, अच्छे ब्रीड का बांस का पौधा लगाने के लिए और कुछ कुछ जो छायादार फलदार वृक्ष लगाने का और कुछ कुछ जो जानवरों का आवश्यक मूलभूत आवश्यक आवश्यकता है उसको पूरा करने के लिए दिशा निर्देश करके यहाँ से गए हैं। और हमने उसके कहने के, उसके निर्देश के आधार पर हम आने वाले पंद्रह दिन, बीस दिन या एक आध महीना में हम इस गौठान का स्वरूप बहुत अच्छे ढंग से बदल लेंगे, ऐसे हम लोग महसूस कर रहे हैं। और इसके लिए हमारे ग्राम पंचायत के प्रति पंच, उप सरपंच जी और हमारे जनपद सदस्य जी सबका बहुत विशेष योगदान हमको मिल रहा है और उन्हीं के प्रयासों से, उन्हीं के मेहनत से आज स्थिति ये निर्मित हो गया है कि हमको ऐसे महसूस होने लगा है अपने आप में कि आने वाले समय में जो हमारी कांग्रेस सरकार का जो योजना है सुराजी ग्राम योजना, वो पूरा कंप्लीट यहाँ एक मूर्त रूप में दिखेगा, ऐसे हम मान के चलते हैं और इस दिशा में हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
जी।
धन्यवाद।
जी शुक्रिया। सरकार की जो महत्वाकांक्षी योजना है नरवा गरवा घुरवा बारी, इस दिशा में सरकार क्या कदम उठा रही है, क्या कार्य योजना है सरकार की, बताएं सर।
देखिए, प्रदेश के गौधन को संवर्धन करने के लिए और ग्राम में स्वावलंबन की ओर ले जाने के लिए, साथ ही हमारे आज प्राचीन परंपरा के तहत गौ हमारी माता है बोलते हैं, लेकिन संवर्धन नहीं होता। और इसी को बहुत सारे बहुउद्देशीय कार्यक्रम के तहत, सोच के तहत नरवा गरवा घुरवा बारी, ये छत्तीसगढ़ के चार चिन्हारी, उसी के अनुरूप गौठान का विकास आज पूरे प्रदेश में करने का संकल्प हमारी सरकार ने लिया है। प्रथम चरण में पिछले वर्ष 15 प्रतिशत गांव को और इस वर्ष भी 15 प्रतिशत अन्य और अतिरिक्त गांव को भी इस योजना के अंतर्गत लिया गया है। और गौठान के माध्यम से जहां हमारे पशुधन की सुरक्षा हो रही है, वहीं महिला स्व सहायता समूहों के माध्यम से उनको रोजगार देने के लिए चारागाह का विकास, बाड़ी का विकास, ये सारे कार्यक्रम हमारे इस गौठान योजना के अंतर्गत किया जा रहा है। और बड़ी खुशी होती है कि हमारा अभनपुर ब्लॉक का ग्राम नवागांव में यहाँ के सरपंच जी के द्वारा, यहाँ के गांव के लोगों के द्वारा इस गौठान का विकास एक मॉडल गौठान के रूप में इन्होंने विकसित किया है। और आज ही देखकर प्रसन्नता हो रही है कि यहाँ पर अच्छे सब्जी का उत्पादन शुरू हो गया है। यहाँ गाय के लिए पर्याप्त चारा पानी की व्यवस्था की गई है, छांव की व्यवस्था की गई है, हरा चारा भी उनको साल भर मिल सके इसकी भी व्यवस्था की गई है। तो आज एक अच्छा एक सरकार की मंशा के अनुरूप नवागांव में हमारे गौठान का विकास आज हुआ है। उसके लिए हम लोग यहाँ के सभी सरपंच जी सहित सभी पंचायत के लोगों को, गांव के लोगों को बहुत बहुत बधाई और शुभकामना देते हैं।
जी शुक्रिया सर।